जैसिर्रम जैवाला जी दोस्तों अज हम आपको बताएंगे डाइबेटर माइट्रो कॉल की फिटिंग कैसे करते हैं आइए हम खोलके दिखाते हैं कि डाइबेटर में मवट्रो मत्रो खोल मिट्रो के से उस्व में हैं आपको इसकी हैं यह हमारे डाइबेटर जो कि जैगवार का है कि देख सकते हम जैगवार कार्या आप जेगवार कंपनी का है और यह है हमारा डायविटर जेगवार का इसमें हम एंटी लगाते हैं एंटी यह पॉन भाई आधे की है इसको हम इसमें टैपलान लगा के कर देंगे टैपलान के तुम ऐसे हैं इसाइब अब अब टैपलान लगा रहे हैं जिसको पंदला से 20 राउंड 25 राउंड 25 राउंड 30 राउंड अपन कर सके हैं यह बाइव एक ऐसे ही सप्पे लगा लेना है अजिए हुआ है अजिए निटे नेटन आ है कि यह हमारा कूल वार्टर का है इस तरफ यह हाट वार्टर का है ऐसा नहीं किदर भी कर सकते हैं कि अध्यूस रुटेए कि हाट वार्टर विए कुलवाना लें इस दो.. यह हमारा माइट्रो कोली यह भी देखबार का है इसमें एक एम्टी एक एप्टी लगेगी एम्टी यहां करसाईगी यह देल इंची का है यह देख सकते हैं एक चाही एक बटा डू लिकाए देल से कनवर्ड होके यह सवा में आगया है यह सवा में एक सही एक बटा जार तो इसके एम्टी अभी और एप्टी नहीं आई है इसलिए इसको अभी कसा नहीं है यह सिर्व आपको लोगों को दिखाने के लिए यह बना आ है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को इसकीप मत करिएगा क्योंकि आप लोगों इसकीप करेंगे तो सीख नहीं पाएंगे जो लोग सीखना चाते हैं उनके लिए तो यह हमारी इसकी फैंच क्लिए है यह और यह इसका वाइसा है जो की फिटिंग होने के पाद इसमें लगता है और इन्हां इसकीपार थिसके इसमें कनेक्शन करने के रहता है जो कि इसको हम यूज नहीं करते क्यों क्योंकि यह लिक माता है यहां लग कि कसा जाएगा ये ये इसा करता जाए लेकिन हम इसको यूज नहीं करते हैं क्योंकि एमटी इसमें भी लगनी होती इसमें भी लगनी होती है एप्टी तो हम इसमें नहीं लगते हैं इसको हमें यहां भी फिट करना है यह आजाएगी हमारी हाट वाटर की लाइन है सोलर पैनल गीजर जो हम यहां से क्रॉस करके उदर ले जाएगे यहां से हम हाट वाटर उठा लेगे ठीक है पाइंट जोड़ते हैं यह हो गया हमारा दोस्तों अब यह लगाने के बाद मैं आपको खोल के भी दिखा हुआ अब यह जोड़ेंगे हम कुल वाटर का जो कि हमारे ट्वीन वन रहेगा इससे हमारा सोलर का भी पानी आ जाएगा अपने को गयास गीजर लगाना है लेक्ट्रिक गीजर लगाना है दोनों में से जो लगाना है वो लगा सकते हैं कि यह हो गया अपना है यह साप कर लेना चाहिए डश्ट यह तो यह नल में जाकर खराबी करता है जिसके हम नल चोक होनी की संभावना जादा रहती है कि मेर पास एक तुखड़ा पड़ा है जिसका नाप लेके मैं काटके आएं जोड़ दूंगा दोस्तों वीडियो लास्ट जरूर देखे इस्किप न करें क्योंकि जिससे सीखना है वीडियो पूरा देखेगा बाकी जो दोस्तों लोग नहीं देखना चाहते वह इस्किप कर सकते यह होगे अपने गीजर सोलर का अब यह जोड़के उदर नैस्क वाले बातरून में चला जाएगा यह अपना हो जाएगा एक पॉइंट यहां पे शावर का पॉइंट यह हमारा सावर का पॉइंट होगे अबने शाष्ट शाष्ट बार जाएगे संदर्गे शाष्ट बनाइब जोड़की थोड़ आसा बड़ा है इसको अच्छेम दोपाई इसको बोलते हैं क्रॉसिंग बैंड जहां लाइन क्रॉस होती है इसके लिए इसको यूज किया जाता है इसलिए इसका नाम है क्रॉसिंग बैड मिलते हैं शू बैंड बहुते हैं यह हुजा हमारा क्रॉसिंग बैड अब हम इसको नाप करके यहां पर इसको पॉंची दिलेगे यह होगा हमारा फाइनल यह देखिए डाइवेटर इसका नारी उपर शावर का पॉंट यह हमारा सोनल का सोलर आया जो यहां पर लगए गरम का और यहीं क्रॉस होके प्रॉसिंग वेंड लगके उदर वाले बात्रूम में चला जाएगा यह हमारे साथ देड़िंची की लाइन है जो हम उस बात्रूम में कनेट करने हैं अलग से दूसरी लाइन नीचे लए गई यहां पर इस पिश्कारी भोलते हैं जिसे जैट और यहां पर यहां तो अमारा वह लग जाएगा कि और यहां हमारा माइटट में लग जाये लाए treffen यहीं से पुस होके यहां अमरी बॉलिंग लगेगी जगे कम है दोस्तों इसपेस को आपको दिखाता है इसका इसपेस लिखता है जादस जाद है चार बाइ चार बाइ पांच का बातरूम है मेरे ख्याल से इससे जादा तो नहीं है दॉब एस हाद से एसे जाद नहीं है more जबात रएस भूल मेग्स का प्लादस क्लादस कि वे इसका वरच आफड़ Begin यह भन से जादस को पातर विक मेंई जादस के तो चाल रस यह, जजब जब रख करादस रषब आए ये क्राइश को जर वाले गाटनी